Hello student, welcome to VP education. मैं विकास पांडे आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं VPeducation चैनल पर। आज की इस वीडियो में बेटा हम सब कवर करने वाले हैं क्या, उ की मात्रा वाले शब्द। छोटा उ की मात्रा वाले शब्द आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि उनकी रीडिंग कैसे करते हैं और उनकी राइटिंग कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं कि ये है आपका छोटा उ, और छोटा उ की मात्रा कैसे होती है बेटा, कुछ इस तरीके से आपकी छोटा उ की मात्रा होती है। पहले छोटा सा सर्कल लगा लेंगे, सर्कल लगाने के बाद ऊपर की तरफ इस तरीके से आप बनाएंगे तो ये हो जाएगा छोटा उ की मात्रा। समझ में आया? तो चलिए आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे छोटा उ की मात्रा जो है किसी भी अक्षर के नीचे लगती है बेटा। कहाँ लगती है? किसी भी अक्षर के नीचे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं पहला अक्षर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्या बेटा, पहला अक्षर है आपका झा। क्या है? झा। और झा पे लगा देंगे जब उ की मात्रा यानी छोटा उ की मात्रा, तो उसको क्या रीड करेंगे बेटा, झू। क्या पढ़ेंगे? झू। और आगे क्या है? क। तो क्या हो जाएगा, यहां से ए हुआ झा, झा पे उ की मात्रा झू, और ये हो गया का, झुक। क्या पढ़ेंगे एक साथ? झुक। आई बात समझ में? आगे देखिएगा, ये है आपका ग, गा पे हमने लगा दी छोटा उ की मात्रा, तो क्या हो जाएगा? गु। क्या हो जाएगा? गु, ऐसे पढ़ेंगे। और ये हो गया ट, तो क्या हो जाएगा? गु ट गुट। क्या पढ़ेंगे? गुट। ठीक है, आगे देखिए गा, गा पे छोटा उ की मात्रा जब आप लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? गु। और रा, रा पे उ की भी मात्रा लगी है, देख सकते हैं यहाँ पे, इसे भी हम मात्रा कहते हैं उ की, तो गु रू, गुरु। क्या कहेंगे इसे? गुरु। ठीक है, समझ में आया? आगे देखिए ला है, क्या है? ला। और आगे क्या है? घा, घा पे छोटा उ की मात्रा लग गया तो क्या हो गया? घू। आगे है ला, यहाँ है घ, तो हो गया क्या? लघु। क्या हो गया बेटा? लघु, लघु। ठीक है, आगे देखिए र, क्या है? र है। और यहाँ पे ये क्या है बेटा, बोलिए मेरे साथ साथ, और आप भी अपनी पेंसिल और कॉपी ले लीजिए और साथ साथ मेरे लिखते रहिए तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो ये हो गया रा, और रा के बाद है घा, घा पे छोटा उ की मात्रा लग गया तो क्या हो जाएगा? घु। और ये हो गया रघु। क्या हो गया बेटा? रघु। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से इनकी राइटिंग और रीडिंग करी जाती है। तो आप भी मेरे साथ साथ बोलते रहिए और अपनी कॉपी पर लिखते रहिए। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अगला अक्षर यहाँ पे दिया गया है आपका क्या है? ला है। ला पे छोटा उ की मात्रा लग गया तो क्या हो जाएगा? लू। क्या हो जाएगा बेटा? लू। और ये है पा, तो क्या हो गया? लुप। क्या पढ़ेंगे इसको? लुप। ठीक है, आगे देखिए सा, सा पे छोटा उ की मात्रा तो हो जाएगा सु। क्या हो जाएगा? सु। और ये है ना, तो क्या हो गया? सुन। क्या पढ़ेंगे इसको? सुन। ठीक है, आगे देखिए बा, बा पे छोटा उ की मात्रा लग गया तो क्या हो गया? बु। और ये है ना, तो हो जाएगा क्या? बुन। ठीक है, क्या हो जाएगा बेटा? बुन।
जब छोटा उ की मात्रा हम लगाते हैं तो वह किसी भी अक्षर के नीचे लगता है। देख रहे हैं ना, सब ये अक्षर था इसके नीचे लगा, यहाँ पे है इसके नीचे लगा है, यहाँ पे है इसके नीचे लगा है। तो जब हम छोटा उ की मात्रा लगाते हैं तो वह किसी ना किसी अक्षर के नीचे ही लगता है, ठीक है। और जब इसकी हम रीडिंग करते हैं बेटा तो उसको जल्दी से बोलते हैं। जब बड़ा उ की मात्रा रहेगा तो लेट तक थोड़ा बोलेंगे, और जब छोटा उ की मात्रा रहेगा तो उसको जल्दी से बोलेंगे, ठीक है। फा, फा पे छोटा उ की मात्रा तो क्या हो जाएगा बेटा? फू, है ना। अगर बड़ा उ की मात्रा रहता तो क्या आप बोलते? फू, ऐसे बोलते। लेकिन यहाँ फा, फा पे छोटा उ की मात्रा लगा है तो क्या हो जाएगा? फू, और ये है टा, तो क्या हो गया? फू ट फुट। क्या पढ़ेंगे? फुट, ठीक है। आगे देखिए चा, चा पे छोटा उ की मात्रा हो जाएगा चू न चुन। क्या पढ़ेंगे? चुन, ठीक है। आगे देखिए धा, धा पे छोटा उ की मात्रा क्या हो जाएगा? धू न धुन। क्या हो जाएगा बेटा? धुन, ठीक है। आगे देखिए बा, बा पे छोटा उ की मात्रा क्या हो गया? बु क बुक। क्या पढ़ेंगे? बुक, ठीक है। आगे देखिए क्या है आपका? बड़ा सा है। क्या है? बड़ा सा। बड़ा सा पे छोटा उ की मात्रा तो हो जाएगा क्या? सु। क्या हो जाएगा? सु। और ये है भा, तो हो गया कि ये क्या रीडिंग करेंगे आप सब बेटा? शुभ। क्या पढ़ेंगे? शुभ। आगे देखिए का, का पे छोटा उ की मात्रा हो जाएगा कु ल कुल। क्या पढ़ेंगे? कुल, ठीक है। आगे देखिए फा, फा पे छोटा उ की मात्रा हो जाएगा फू ल फुल। यहाँ कुल, यहाँ फुल। आ रहा है समझ में? आगे चलिए देखते हैं। चा, चा पे छोटा उ की मात्रा लगाएंगे हो जाएगा चू प चुप। क्या हो जाएगा? चुप, ठीक है। आगे देखिए क्या है? पा, अब पा के बाद है सा, बड़ा सा है, उसके बाद हम बड़ा सा पे छोटा उ की मात्रा देख रहे हैं तो हो गया सु, यहाँ आगे पा है, यहाँ सु, तो हो जाएगा क्या? प सु पशु। क्या पढ़ेंगे बेटा? पशु, ठीक है। आगे देखिए जा, जा पे छोटा उ की मात्रा हो जाएगा जू। क्या हो जाएगा? जू ड़ जुड़। क्या पढ़ेंगे? जुड़। आगे देखिए का, क्या है? का और टा, टा पे छोटा उ की मात्रा टू कटु। क्या पढ़ेंगे? कटु, है ना। यहाँ पे देखिए पा, पा पे छोटा उ की मात्रा हो जाएगा पू। क्या हो जाएगा? पू। और यहाँ है ला, तो क्या हो गया? पुल। क्या पढ़ेंगे? पुल। तो बेटा इस तरीके से हम उ की मात्रा, छोटा उ की मात्रा लगा करके शब्द को, अ, बनाते हैं, लिखते हैं और इनकी रीडिंग करते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें, बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर लें। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।